नमस्कार भारत लाइब देख रहे हैं आप बिहार में जहां एक तरफ राजद अपने अस्तित्व को लेकर लड़ रही है वहीं दोनों यूराज तेजस्वी और तेजपरताप जिस तरीके से आमने सामने खड़े हो गए हैं कहीं न कहीं लालू यादों के लिए तकलीफें ब हमला कर रहे हैं जहां कुछ लोग तेजस्वी यादों पर हमला कर रहे हैं वहीं कुछ तेजपरताप यादों के साथ जो हो रहा है उसे नाइंसाफी बता रहे हैं और बता भी रहे हैं कि इसके पीछे लालू यादों कहीं हाथ है वहीं सताधारी दल जिसके मुख्यमंत्री है उसने सीधे तोर पर तेजस्वी यादों को कट घरे में खड़ा कर दिया है और उसके प्रवक्ता निखिल मंडल ने आरोप लगाया है कि अमीरी का नसा सब कुछ बरबाद कर देता है परिवार के सभी सदस्यों की तरह तेजस्वी यादों पर भी अमीरी का नसा लगतार च बड़े भाई ने कर दिया तेजप्ताप्य यादों ने मीडिया के सामने एसाफ कर दिया कि वह किस तरह से अपने सलाहकार के साथ दिल्ली में मौल बनवाने में लगे हूं है जैदु प्रक्ता ने कहा कि सभी जानते हैं कि बिहार का सबसे बड़ा मौल बनाने का सपना तेजस्वी उन्हीं गरीबों के पैसे से अर्बों का मॉल बना रहे हैं। उसे उनके सगे बड़े भाई ने सब के सामने खोल दिया पूल। और तेजस्वी को राजनीती से अब सन्यास दिलना चाहिए। क्योंकि तेजपरतापियादव उनकी जगह अब स्थान ले सकते अब ये महज आरोप है या क्या ये तो कहीं न कहीं जद्यू के लोग ही बता सकते हैं। सीज़े तोर पर कृष्ण साबित करके खुद को और तेजस्वी को बिहार का मुख्यमंत्री बनाने वाले उनके भाई जब उनके खिलाफ हो गया हैं तो जद्यू और भाजपा को तो धन्यवाद।